नमस्कार दोस्तों, आपका होस्ट एंड दोस्त Pawan Kumar Gupta as a health worker होने के नाते आप सभी के हेल्थ रिलेटेड समस्याओं का समाधान लेते लेके आ ही रहे थे और आते ही रहते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपका हेल्थ के ऊपर टिप्स एंड ट्रिक्स और आप कैसे स्वस्थ रह सकते हैं, आप कैसे मस्त रह सकते हैं, सारी जानकारी आपके बीच में साझा करते रहते हैं। और देखिए दोस्तों, बात यही है कि आप अगर फिट हैं तो आपकी बचत भी आपका फिट रखे रहेगा और आप अपना लेवल में आप सर्वाइव कर सकते हैं दोस्तों। क्योंकि बीमारियाँ जो है बीमारियाँ जो है हमारे गलती तौर तरीके से ही उत्पन्न होती है और वही अगर तरीका सुधार लेते हैं तो हम बीमार होना बंद हो जाएंगे और हमारी मनी जो है वह जमा होने लगेगी और हम अपने लेवल पर सर्वाइव करने लगेंगे दोस्तों। चलिए दोस्तों, तो आज आपके बीच में एक दिल से फीलिंग वाली बात जो है, आजकल के तौर में, आजकल के दौर में प्रॉब्लम यही है कि बहुत सारे लोग जो हैं वह आशिकी निभा रहे हैं और आशिकी लगा रहे हैं। और जाहिर सी बात है कि आशिकी जब होती है तो जब दिल टूटता है तो थोड़ी सी बहुत आपको कैसा महसूस होगा, वो आपको क्या करना चाहिए, आपको थोड़ी बहुत आपको एडवाइस देना चाहते हैं, आपको सजेस्ट करना चाहते हैं कि किस तरह से आप उस चीज़ को, उस फीलिंग को आप अपना ऊपर से हटा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज जानते हैं कि ब्रेकअप के बाद पुरुषों को क्या करना चाहिए। जी हाँ, महिलाएं तो फिट रहती है, महिलाएं को क्या है कि अगर आपसे ब्रेकअप की हुई है तो आ, उनका जल्द ही शादी हो जाएगा और शादी होने के बाद फिर वो अपने ससुराल जाएगी और ससुराल जाने के बाद अपना जीवन अगर 21 से 33 दिन तक अगर हो सकती है तो दुख दुखी भरी ज़िंदगी बिताएगी, उसके बाद फिर वो अपनी लाइफ में मस्त हो जाती है। लेकिन हम लोग का होता है क्या कि लड़कों का है यही कि अगर किसी से एक से दिल लगाते हैं तो फिर उसके बाद उनसे भुला पाना बहुत मुश्किल होता है। और आज हम आपके बीच में भुलाने का ही कुछ तौर तरीका, कुछ टिप्स आज आपको जानकारियाँ दिन देने देते जा रहे हैं, क्योंकि इससे कुछ आपको हो सकता है कि आप बहुत तो नहीं, लेकिन हाँ कुछ भुला सकते हैं या फिर आप उसे निगलेक्ट करते करते आप सुधर सकते हैं। तो आइए जानकारी क्या है आप ज़रूर यहाँ से ले सकते हैं दोस्तों। तो आपको बता दें कि ब्रेकअप ब्रेकअप के बाद पुरुषों को क्या करना चाहिए, आइए दो मिनट निकाल के आप हमारी जानकारी को ज़रूर अपने ध्यान में उतारें। तो देखिए दोस्तों, बात है कि जिस दिन ब्रेकअप हुआ उसी दिन से अपने आप से वादा कर लो कि अब तुम उस इंसान को कॉल या मैसेज नहीं करोगे। यानी देखिए दोस्तों, बहुत सारी बात होती है कि बहुत सारे लवर्स होते हैं जो कि ब्रेकअप होने के बाद भी कभी-कभी मैसेज का रिप्लाई वगैरह देने लगते हैं या फिर उनको गलत साबित करने लगते हैं, लेकिन वैसा नहीं करना है। हो सकता है कि कंडीशन वहाँ पर है कि घर परिवार बचाने के लिए भी बहुत रेयर केस में होता है ऐसा कि मतलब लड़की जो है वह पिता के पिता के वचन को पालन करने के फिराक में अपने आशिक का आशिक के वचन का पालन करने में भूल जाती है। तो वही करते हैं दोस्तों कि आप उनसे मैसेज व कॉल वगैरह से बात नहीं करेंगे। फिर बात बता दें कि अगर अगर तुम कहीं अकेले रहते हो तो घर चले जाओ। जी हाँ, अगर आप अगर कहीं अकेले सर्वाइव कर रहे हैं या फिर आप अकेले कहीं जी रहे हैं, मतलब जैसे लाइक that Patna है, दिल्ली है या पढ़ने गए हैं और आपको उसी कंडीशन में ये सब प्रॉब्लम हुई हो तो आप वहाँ नहीं रहें, अकेले नहीं रहें, नहीं तो आप कुछ अनहोनी कर सकते हैं। तो अपने घर चले जाएं, परिवार के साथ वक्त बिताएं और पहले से बेहतर आप महसूस करेंगे। जी हाँ, परिवार के साथ वक्त बिताने के बाद यही है कि आप जब तक अकेले रहिएगा तब तक याद आती रहेगी, याद यादें आती ही रहती है और आपको याद आएगी तो आप कुछ गलत कदम उठा सकते हैं दोस्तों। तो इसी कारण से आप परिवार के पास जाइए, आप परिवार के सामने रहते ही आप कुछ गलत कदम नहीं उठा सकते हैं। और आगे बता दें कि दोस्तों कि उस इंसान की सारी तस्वीरें अपने दिलो दिमाग से मिटा दो और हो सके तो फ़ोन से भी उन्हें अपने दिल और दिमाग से निकालना बहुत ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि जिस इंसान ने आपको ऐसा इस मुकाम पर लाया है उसको दम निगलेक्ट कर दीजिए, आप भुला दीजिए, सारी तस्वीरें डिलीट कर दीजिए, दिल और दिमाग से मिटा दीजिए, हो सके फ़ोन से भी मिटा दीजिए। और आप उन्हें दिल से और दिमाग से निकालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर नहीं निकालिएगा तो आगे चल के आपके कैरियर में रुकावट के तौर पर काम कर सकते हो। फिर उसके बाद आगे बता दें कि फिर उसके बाद आप ऐसा करें कि किताबें पढ़ना शुरू करो। जी हाँ, किताबें पढ़ना शुरू करो, मतलब ऐसा मोटिवेशनल स्टोरीज़ पढ़ना शुरू करें, अच्छी अच्छी किताबें पढ़ना शुरू करें, जिम जाइए। और मैं जानता हूँ ये मुश्किल है मेरे मित्र, यानी किताबें पढ़ना शुरू करो और जिम जाओ, लेकिन मैं जानता हूँ ये मुश्किल है मेरे मित्र, लेकिन दोनों आदतें तुम्हारे जीवन बदल देगी। यानी अगर यह आदत अपनी अपनी आप, आप अपनाइएगा तो आपके जीवन में ज़रूर सुधार आएगा दोस्तों। मुश्किल तो है लेकिन आपको यह लेना ही होगा। और फिर है दोस्त, आगे है कि दोस्तों के साथ वक्त वक्त बिताया करो। जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, क्योंकि देखिए आपको बता दें कि जीवन में साथ दो ही इंसान देता है, एक घर वाले देते हैं, एक दोस्त लोग देते हैं। तो आपको ज़्यादातर दोस्तों के साथ वक्त बिताना चाहिए और अकेले मत रहो। अकेले रहने से हमेशा याद करके दुखी रहोगे। अपने माँ बाप के सपनों के लिए काम करना चालू कर दो, सारा कुछ भूल जाओगे। जी हाँ दोस्तों, अगर उस कंडीशन में अगर कुछ आपको ऐसा हो जाता है तो आप अपने माँ बाप के सपनों पर आ, काम करना चालू कर दें और आप अकेले वक्त बिताइए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताया कीजिए और आप स्वस्थ रहिएगा दोस्तों। तो कैसी लगी हमारी जानकारी आपको prevent of lovers and breakup sites. देखिए दोस्तों, यही जानकारी आपके बीच में साझा करने जा रहे थे कि आपको किस तरह से वहाँ से खींच कर बाहर निकाला जाए ताकि आप उस घिराव में ना जाएँ, क्योंकि देखिए दोस्तों, लगाव जो होती है ना, वो बहुत ज़िंदगी बदल देती है। तो इसीलिए आपसे अनुरोध करेंगे कि इस तरह का आप को अगर होता है तो आप उस उस तथ्य से कैसे निकलेंगे, क्योंकि यही बड़ी मुश्किल समय होती है और एक इंसान के लिए, एक लवर्स के लिए, वो हम जानते हैं दोस्तों, लेकिन आपको निकलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप एक के लिए नहीं समर्पित हो सकते हैं ना, एक के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी तबाह नहीं कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।